अब तो हम प्रयास करेंगे पच्चीस में विधानसभा का और चौबीस में अपनी एक अच्छे तादाद के साथ देश की सरकार बनाने का। ये तो हमारा चौबीस और पच्चीस में होगा।
नमस्कार, मैं हूं देवांशु, आप देख रहे हैं news four nation. Bihar के सियासी गलियारों में चर्चा तेज है कि Nitish Kumar का गठबंधन जो है वो Tejashwi Yadav के साथ जल्द होने वाला है। इस वक्त हमारे साथ बात करने के लिए आरजेडी के प्रदेश अध्यक्ष Jagadanand Singh हैं। क्या चाचे चाचा और भतीजे का मेल होने वाला है?
देखो, चाचा और भतीजे के तो रिश्ते या पिता पुत्र का रिश्ता तो एक स्वाभाविक पारिवारिक रिश्ता है और मुझे लगता है कि भेंट अनेकों बार हो चुकी है, लेकिन आज के दिन कोई भेंट का विशेष अकेजन तो है नहीं, <clears throat> कोई अकेजन नहीं है। लेकिन कोई इसमें बीमार हो जाए तो ज़रूर देखने जाएगा। हमारे राष्ट्रीय अध्यक्ष जी बीमार थे तो मुख्यमंत्री जी देखने गए थे। तो एक व्यक्तिगत औपचारिकता, उस समय तो देश के प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी भी तो टेलीफोन से हालचाल देखे थे। तो ये औपचारिकता चलती रहती है, औपचारिकता एक अलग चीज़ है। और बाकी राजनीति में विचारों में मतभेद होता है, कोई ये किसी का दुश्मन नहीं होता है। और विचार कभी जो विचारों में दूरी है वो जल्दी संभव नहीं होता है पाट देना।
यानी कि आप लोग सरकार नहीं बनाने जा रहे हैं तेजस्वी Nitish Kumar,
हम लोग सरकार बनाने का प्रयास किया दो हज़ार बीस में, सबों लोगों ने मिल करके उस प्रयास को असफल कर दिया, जनता ने हमें जनादेश दिया। लेकिन अब तो हम प्रयास करेंगे पच्चीस में विधानसभा का और चौबीस में अपनी एक अच्छे तादाद के साथ देश की सरकार बनाने का। ये तो हमारा चौबीस और पच्चीस में होगा।
तो यानी कि इस खबर का आप पूर्ण रूप से खंडन कर रहे हैं कि आरजेडी जो है वो जेडीयू के साथ उनका गठबंधन नहीं होने जा रहा है।
मैं इस बात का कभी जब स्वीकृति नहीं दिया हूँ या स्वीकार नहीं किया हूँ, तो आज हम भी फिर पुनः स्वीकार नहीं कर रहे हैं कि ये बात कहीं से नहीं है।
अच्छा, आपने क्यों सभी प्रवक्ताओं को बोलने से मना कर दिया है?
इसलिए कि आज के दिन जब हमारी चुनाव की प्रक्रिया शुरू हो गई, सारी ताकत चली गई है नई चीज बनाने का। चुनाव के जो हमारे औजार हैं, चुनाव के जो हमारे सम्मानित राष्ट्रीय चुनाव पदाधिकारी और प्रदेश के चुनाव अधिकारी हैं, उनके हाथों में चला गया है।
आप भी जानते हैं कि जब चुनाव की क्रिया तो लोकतंत्र में शुरू होती है तो कोई भी मंत्रिपरिषद का विस्तार इत्यादि की बात नहीं हो पाती है। एक सरकार की संविधान में भी रोक है, हम लोग के यहाँ भी रोक है कि जब चुनाव की प्रक्रिया शुरू हो जाए तो कोई भी नया काम नहीं किया जा सकता। हाँ, चुनाव खत्म होने के बाद फिर हमारे प्रवक्ता भी होंगे, हमारे सारे पदाधिकारी भी होंगे, लेकिन आज के दिन सारे लोग पदाधिकारी केवल चुनाव की क्रिया तक हैं और प्रवक्ताओं की चुनाव की क्रिया में कोई योगदान नहीं होता है, इसलिए उनकी आवश्यकता नहीं। लेकिन फिर भी यदि कोई ऐसी बात लोग कर डालते हैं जिसका कोई रिलेवेंसी नहीं है, तो ऐसे हालत में तो एक ही चीज़ है कि उसको रोक लगा दिया जाए। वरना आप लोग भी सोशल मीडिया पर, आप लोग भी उसको विजुअल मीडिया पर, आप भी प्रिंट मीडिया पर कुछ बोलने के लिए बाध्य करते हैं तो लोग बोल देते हैं। इसलिए जब तक नई बातें नहीं हो जाती हैं, या तो नेता प्रतिपक्ष कुछ बात कह पाएंगे या यहाँ बैठ करके मैं बात करूँगा।
चलिए, ये थे आर जे डी के प्रदेश अध्यक्ष Jagadanand Singh. फिलहाल अभी तक के लिए इतना ही। आप देखते रहिए news for nation.